सातवीं क्लास का एक छात्र आठवीं क्लास की लड़की के साथ प्रेम हो जाता है, इश्क लड़ाता है, जो कि इस कदर बढ़ जाता है कि आने वाले समय में एक दुष्कर्म को जन्म दे देते हैं। ये खबर है महाराष्ट्र के नागपुर की, जहाँ पर ये घटना हो जाती है। वहाँ पर एक सहेली अपनी सहेली के साथ स्कूल जाती थी और वो अपनी सहेली के घर में सुबह सुबह जाती थी, जब वो स्कूल के लिए साथ में जाते हैं। वहाँ पर उस सहेली का जो छोटा भाई है, उसके साथ उसकी दोस्ती हो जाती है और इतनी गंभीर हो जाती है कि उनको आपस में प्यार हो जाता है और उनकी एज चौदह पंद्रह साल के बीच में ही रहती है। खबर इस तरह से आई कि जब लड़की चार महीने की, चार महीने प्रेग्नेंट हो जाती है, तब उसकी माँ को पता चलता है कि लड़की को पेट दर्द हो रहा है और वो उसको नज़दीकी हॉस्पिटल में ले जाते हैं। जब वहाँ पर डॉक्टर बताते हैं कि ये चार महीने प्रेग्नेंट है, ये अप्रैल की बात है। उस समय उसकी माँ के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। ये उसके लिए बहुत ही अजीब खबर थी, सुन के उनके होश उड़ गए। जब वो घर जाते हैं, उस लड़के के रिश्तेदारों को, पूरी फैमिली को बुलाते हैं और उस लड़के से पूछते हैं कि आपने इस तरह का काम किया है। वो भी बड़े खुशी के साथ कहता है कि हम आपस में प्यार करते हैं और हम शादी करना चाहते हैं और हमें, हमारे आपस के बीच में सब कुछ हो चुका है। और ये तब तब होता था जब जब आप कभी खेती बाड़ी के लिए घर से बाहर चले जाते थे, हम उतनी बार आपस में मिलते थे और ये हो गया। ये खबर अपने आप में इतनी सनसनी है, हालांकि ये चाइल्ड मैरिज एक्ट के तहत आती है क्योंकि वो छोटे बच्चे ही हैं। अभी लड़के के ऊपर रिपोर्ट दर्ज हो गई है और उसको निजी कार्यालय में जहाँ पर बच्चों को सिखाया जाता है, समझाया जाता है, वहाँ पर उस थाने में लिया गया है और उसको, उसके ऊपर रेप का नाम दिया गया है। लेकिन मैं कहना चाहूँगा, जब लड़के की मर्ज़ी भी है और लड़की की मर्ज़ी भी है, हालांकि दोनों नाबालिग हैं, तो फिर एक लड़के के ऊपर ही क्यों इल्ज़ाम लगाया जाए, क्योंकि गुनहगार तो दो, दोनों ही हैं। इसलिए मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जो लव मैरिज है वह कितनी सक्सेसफुल आज के ज़माने में हो रही है, क्योंकि उसमें भी आपको देखने को डाइवोर्स ज़्यादा मिल रहा है, जो कि मैंने कल भी वीडियो में बताया था। और ये इस तरह की न्यूज़ है कि आपको परेशान कर देगी, इस तरह का भी कभी हो सकता है। हालांकि लड़के की एज भी पंद्रह ही साल है और लड़की भी उससे एक साल बड़ी होगी, लेकिन सिर्फ सज़ा लड़के को ही मिल रही है। ये बहुत ही परेशानी वाली बात है। साथ में मैं बताना चाहूँगा, जब भी वो स्कूल जाती थी, यानी कि कभी कुछ काम भी नहीं है स्कूल में, जब कभी घूमने ही जाना है तो घर से ये बहाना लगाकर वो स्कूल जाती थी कि मुझे स्कूल से बुक्स लेनी है, लाइब्रेरी से कुछ काम है मुझे, लाइब्रेरी में कुछ काम है, वहाँ से कुछ बुक्स लानी है। उस बहाने वो उसके साथ मिलने जाती थी और फिर और फिर ये इस तरह की घटना हो गई, जिसके चलते आपको ये देखने को मिल रहा है कि लड़की चार महीने प्रेग्नेंट है। और ये 25 जनवरी की बात है, जब उसकी माँ अपनी लड़की को डॉक्टर के पास ले जाती है, जहाँ पर डॉक्टर बताते हैं कि ये चार महीने प्रेग्नेंट है। ये उसकी माँ के लिए भी कितनी चिंताजनक बात है और लड़के के घर वालों के लिए भी। अब उनका फ्यूचर किस तरह होगा, सोसाइटी में उनकी इमेज क्या हो जाएगी, पूरे गांव में, पूरे शहर में। क्या इस तरह का होना चाहिए? अगर हो हो भी रहा है तो अंत में क्या होना चाहिए? क्या सिर्फ लड़के को ही गुनाहगार ठहराना चाहिए या लड़की को भी? क्योंकि गलती तो दोनों ने ही की है। इसलिए मैंने कल भी एक वीडियो में बताया था कि जो लव मैरिज है वो कितनी सक्सेसफुल है, क्योंकि वो छोटी ही एज में शुरू हो रही है। अब ये देखो सातवीं आठवीं क्लास की बात है, जहाँ पर उनको इतना गहरा प्रेम हो जाता है कि एक एक बच्चे को वो जन्म दे देते हैं। आजकल तो ये आम चल रहा है, ये सब इस फ़ोन के चलते हो रहा है, लेकिन ये इस तरह हो क्यों रहा है? क्या इस तरह की एजुकेशन घर में प्रोवाइड नहीं की जा रही है कि उनको समझ नहीं है कि क्या हमारा अच्छा है क्या बुरा है? क्या जो सेक्स एजुकेशन है उसके चलते ये उनको ये हो रहा है कि उनको जो पता नहीं है कि अच्छा हमारा क्या है और बुरा क्या है? क्योंकि जहाँ तक अगर मैं बताऊँ तो बच्चों को घर में इस तरह की एजुकेशन नहीं दी जाती है। इस तरह की बातों से उनको झुकलाया जाता है कि ये सब कुछ नहीं है, लेकिन यही बातें वो छुप छुप कर सुनते हैं तो उनको वो करने की उत्तेजना जागती है और फिर ये घटना हो जाती है। इसका ज़िम्मेवार कौन है? आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ में ये भी बताएं कि लड़का लड़के की ज़्यादा गलती है या लड़की की, क्योंकि गलती तो दोनों ने ही की है। यह न्यूज़ महाराष्ट्र की है। आप ज़रूर इसके ऊपर पुष्टि करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें।